खंड सूत्र। मान लेते हैं कि P कोष्ठक x, y एक रेखा ए बी को इस प्रकार विभाजित करता है कि ए पी अनुपात पी बी बराबर एम एक अनुपात एम दो। अब मान लेते हैं A के निर्देशांक एक्स एक, वाई एक एवं B के निर्देशांक एक्स दो, वाई दो हैं। प्रथम हम O X पर लंबवत A C, O X पर लंबवत B D, O X पर लंबवत P Q, B D पर लंबवत P R एवं P Q पर लंबवत A E बनाते हैं। अतः इस आकृति से हमें A E बराबर C Q बराबर O Q घटा O C बराबर X घटा एक्स एक, P R बराबर Q D बराबर O D घटा O Q बराबर एक्स दो घटा X, P E बराबर P Q घटा Q E बराबर P Q घटा A C बराबर Y घटा वाई एक एवं बी आर बराबर बी डी घटा आर डी बराबर बी डी घटा पी क्यू बराबर वाई दो घटा Y प्राप्त होता है। एवं यह स्पष्ट है कि त्रिकोण ए ई पी त्रिकोण पी आर बी के समरूप है। अतः ए ई बटा पी आर बराबर पी ई बटा बी आर जो ए बी बटा पी बी के भी बराबर है। अब यदि हम इन सभी मानों को प्रतिस्थापित कर दें तो हमें x घटा एक्स एक बटा एक्स दो घटा x बराबर y घटा वाई एक बटा वाई दो घटा y बराबर एम एक बटा एम दो प्राप्त होता है। अब यदि हम x घटा एक्स एक बटा एक्स दो घटा x बराबर एम एक बटा एम दो लेते हैं एवं उसे पुनर्व्यवस्थित करते हैं तो हमें x बराबर एम एक गुणा एक्स दो जोड़ एम दो गुणा एक्स एक बटा एम एक जोड़ एम दो मिलता है। इसी प्रकार यदि हम y घटा वाई एक बटा वाई दो घटा y बराबर एम एक बटा एम दो लेते हैं एवं उसे पुनर्व्यवस्थित करते हैं तो हमें y बराबर एम एक गुणा वाई दो जोड़ एम दो गुणा वाई एक बटा एम एक जोड़ एम दो मिलता है। आइए खंड सूत्र के कुछ विशेष प्रकरणों पर चर्चा करते हैं। विशेष प्रकरण प्रकरण एक, यदि पी ए बी का मध्य बिंदु है तो ए पी अनुपात पी बी बराबर एक अनुपात एक। अतः x बराबर एक्स दो जोड़ एक्स एक बटा एक जोड़ एक बराबर एक्स एक जोड़ एक्स दो बटा एवं y बराबर वाई एक जोड़ वाई दो बटा दो। प्रकरण दो, यदि एम एक अनुपात एम दो बराबर के है तो P के निर्देशांक है k गुणा एक्स दो जोड़ एक्स एक बटा k जोड़ एक k गुणा वाई दो जोड़ वाई एक बटा k जोड़ एक।
आइए इसे एक उदाहरण की सहायता से समझें। उदाहरण, वह अनुपात ज्ञात करो जिससे बिंदु P m, छह, A ऋण चार, तीन एवं B दो, आठ के जोड़ को विभाजित करता है। M का मान भी ज्ञात करें। हल, मान लेते हैं A P अनुपात P B बराबर K अनुपात एक है, तो P के निर्देशांक हैं दो गुणा k घटा चार बटा k जोड़ एक एवं आठ गुणा k जोड़ तीन बटा k जोड़ एक। परंतु P के दिए हुए निर्देशांक हैं m, छह। अतः यदि हम दोनों निर्देशांकों की तुलना कीजिए तो हमें आठ के जोड़ तीन बटा के जोड़ एक मिलता है, जिसका अर्थ है आठ के जोड़ तीन बराबर छह के जोड़ छह, जिसका अर्थ है दो के बराबर तीन अथवा के बराबर तीन बटा दो। अतः ए पी अनुपात पी बी बराबर तीन बटा दो अनुपात एक बराबर तीन अनुपात दो। एवं m बराबर दो के को k जोड़ एक से भाग दिया जाए, जिसका अर्थ है m गुणा तीन बटा दो बराबर दो गुणा तीन बटा दो घटा चार, जिसका अर्थ है पाँच बटा m बराबर ऋण एक या m बराबर ऋण दो बटा पाँच।